Everyone, how are you. आज मैं आपको जो हमारी हिंदी बुक है उसका लेसन सेकंड mera bachpan, इसके आज हम बुक वर्क और क्वेश्चन आंसर्स दोनों करेंगे। ओके, देखिए सबसे पहले प्रस्तुत पाठ के लेखक का नाम बताइए। श्री ए पी जे अब्दुल कलाम। लेखक का जन्म कहाँ हुआ था? इस लेसन के लेखक हैं श्री ए पी जे अब्दुल कलाम, जो भारत के पूर्व भूतपूर्व राष्ट्रपति थे। तो उनका जन्म कहाँ हुआ था? तमिलनाडु के मद्रास राज्य में। लेखक के पिता का व्यक्तित्व कैसा था? आडंबरहीन, वो दिखावा नहीं करते थे। ओके, लेखक की कद काठी थी छोटी। लेखक प्राय अपनी माँ के साथ खाना खाते थे नीचे बैठकर। लेखक का बचपन बीता सादगी में। लेखक का घर था पुश्तैनी। बचपन में लेखक के कितने मित्र थे? तीन। आगे देखिए, आज अब हम इसके क्वेश्चन आंसर करेंगे। ओके, लेखक का जन्म कहाँ और किस प्रकार के परिवार में हुआ था? लेखक का जन्म मद्रास राज्य के रामेश्वरम कस्बे में एक मध्यवर्गीय तमिल परिवार में हुआ था। लेखक की माँ लेखक को क्या-क्या खाने में देती थी? लेखक की माँ लेखक को चावल, स्वादिष्ट सांभर, घर का अचार और नारियल की ताज़ा चटनी देती थी। लेखक के घर के निकट कौन सा तीर्थ स्थल था? लेखक के घर के निकट रामेश्वरम तीर्थ स्थल था। मंदिर के पुजारी का क्या नाम था? मंदिर के पुजारी का नाम श्री लक्ष्मण शास्त्री जी था। लेखक को अपने माता-पिता से क्या शिक्षा मिली? लेखक को अपने माता-पिता से आडंबरहीन, दिखावा रहित, अनुशासन और ईमानदारी की शिक्षा मिली। आगे देखिए, लेखक पिताजी ने लेखक को संकट की परिस्थितियों के लिए क्या बात समझाई? पिताजी ने लेखक को संकट की परिस्थितियों में संकट का कारण जानने की बात समझाई और उसका आत्मविश्लेषण करने की बात समझाई। लेखक ने अपना लक्ष्य किस प्रकार पूरा किया? लेखक ने अपना लक्ष्य कठिन परिश्रम करके पूरा किया। मैं कई बच्चों में से एक था। हम लोग पुश्तैनी घर में रहते थे। मेरा बचपन बहुत ही निश्चिंतता और सादेपन में बीता। विपत्ति हमेशा आत्मविश्लेषण का अवसर प्रदान करती है। ये तीनों ही ब्राह्मण परिवार से थे। श्री अय्यर ने मेरे साथ बाहर बैठकर खाना खाया। आगे देखिए राइट रॉन्ग। लेखक अपने घर में केवल एक बालक था? नहीं, कई बालक थे। लेखक के बचपन में पांच पक्के मित्र थे? नहीं, तीन पक्के मित्र थे। लेखक के घर में रामेश्वर मंदिर दस मिनट की दूरी पे था? हाँ जी।
लेखक के आसपास के लोग रोज झगड़ते थे? नहीं, प्यार से रहते थे। लक्ष्मण शास्त्री लेखक के पिता के अभिन्न मित्र थे? हाँ जी। अध्यापक ने लेखक को मुसलमान होने के कारण अलग बिठाया था? हाँ जी, क्योंकि अब्दुल कलाम जी एक मुसलमान थे तो बचपन में उनके अध्यापक ने मुसलमान होने के कारण उनको कक्षा में अलग बैठाया था। आगे देखिए, लेखक श्री ए पी जे अब्दुल कलाम, आडंबरहीन लेखक के पिता, आदर्श संपत्ति दंपत्ति लेखक के माता पिता, तीर्थ स्थल रामेश्वरम मंदिर, लक्ष्मण शास्त्री मंदिर के पुजारी। लंबे, आगे इनके विलोम शब्द बताने, लंबे ठिगना, सुंदर कुरूप, दुख सुख, संकट असंकट, दूर पास, नीचे ऊपर, स्वादिष्ट स्वादहीन, प्रेम घृणा, सफलता असफलता, पीछे आगे, कठोर कोमल, शीतल चंचल। आगे देखिए मध्य वर्गीय, मध्य वर्ग का, हम मध्य वर्गीय घर से लड़की नहीं लाएंगे। आडंबरहीन दिखावा रहित, लेखक के पिताजी आडंबरहीन व्यक्ति थे। स्वादिष्ट, जिसका स्वाद अच्छा हो, आज का भोजन बहुत ही स्वादिष्ट है। भेदभाव अंतर, किसी के प्रति भेदभाव नहीं करना चाहिए। आत्मविश्लेषण, अपनी छानबीन, अपने आत्मा की छानबीन। विपत्ति हमेशा आत्मविश्लेषण का अवसर प्रदान करती है। आगे हमारे हैं, हमारे यहाँ भूतपूर्व राष्ट्रपतियों की पिक्चर पेस्ट करनी है और उनका ये लिखना है कि वो कब से कब तक रहे। तो doctor Rajendra Prasad ji, doctor Sarvepalli Radhakrishnan, doctor Zakir Hussain. आगे देखिए V V Giri, doctor Shankar Dayal Sharma Sharma, doctor A P J Abdul Kalam. अब हमने भारत की किसी एक पूर्व राष्ट्रपति के जीवन की कोई एक रोचक घटना बतानी है, तो हम यहाँ अब्दुल कलाम जी के बारे में ही बात करेंगे। ए पी जे अब्दुल कलाम का जन्म एक गरीब तमिल मुस्लिम परिवार में 15 अक्टूबर 1931 को तमिलनाडु के तीर्थ नगरी रामेश्वर में हुआ था। एक दिन उनके विज्ञान शिक्षक शिव सुब्रह्मण्य ने उन्हें खाने पर अपने घर बुलाया, परंतु उनकी पत्नी ने मुसलमान बालक को अपनी रसोई में भोजन खिलाने से साफ इनकार कर दिया। तब शिक्षक महोदय ने दोनों थालियां उठाई, दोनों ने ही बाहर बैठकर इकट्ठे खाना खाया। तब मैं खाना खाने के बाद लौट रहा था, तब अध्यापक जी ने मुझे अगले हफ्ते फिर से आने को कहा। वह बोले, बेटा जब व्यवस्था बदलने का फैसला कर लो तो थोड़ी समस्या तो आती ही हैं। जब मैं दोबारा दोबारा अध्यापक के घर गया तो उनकी पत्नी ने मुझे अपने हाथों से खाना परोसा। इस घटना ने कलाम जी की पूरी ज़िंदगी बदल दिया। जो शिक्ष अध्यापक की पत्नी थी वो मुसलमान होने के कारण उसको अपने घर में बैठने से मना कर दिया, उस कलाम जी को अपनी रसोई में बैठाने से मना कर दिया। परंतु अध्यापक जी ने कहा कि मैं इनकी सोच को बदलूंगा और कहा कि व्यवस्था बदलने में समय लगता है। तो अगले हफ्ते जब कलाम जी दोबारा उनके घर पे गए तो उनकी पत्नी ने उनको अपने पास बैठ के अपने हाथों से खाना परोसा। तो ये वाली घटना ने कलाम जी की पूरी ज़िंदगी ही बदल डाली। Okay, have a nice day.